नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको कार्तिक मास में सुने जाने वाली पीपल पथवारी की कहानी सुनाएँगी। कार्तिक मास में पीपल पथवारी की कहानी हर रोज सुनने का महत्व बताया गया है। पीपल पथवारी की कहानी इस प्रकार, एक गुजरी थी, उसकी सास उसे दूध दही बेचने के लिए भेजा करती थी, लेकिन बेचारी ने इससे पहले कभी दूध दही नहीं बेचा था तो उसे दूध दही बेचने के बारे में पता नहीं था। एक बार कुछ औरतें कार्तिक मास का व्रत व पूजन कर रही थी, पीपल पथवारी सींच रही थी, तो उन्होंने उसने उन औरतें से पीछा पूछा, बहन आप लोग क्या कर रही हो? तो उन्होंने कहा, बहन हम तो कार्तिक मास नहाती हैं और उसके बाद पीपल पथवारी की पूजा करती हैं, पानी से इसको सींचती हैं। तब बहू ने सोचा, ये सब तो पानी से पीपल पथवारी सींचती है, मेरे पास तो दूध दही है, क्यों ना मैं दूध दही से पीपल पथवारी सींचूं। इस प्रकार उसने पीपल पथवारी को दूध दही से सींचा। अब तो उसका नियम बन गया, हर रोज आती, कार्तिक मास नहाने वाली औरतों के पास बैठ जाती, वहीं पर पीपल पथवारी की को सींचती, पूजा करती, कथाएँ सुनती और उनके साथ भजन कीर्तन करती। सासू माँ ने पूछा, बहू तुम तो दूध बेचकर बहुत देर में आती हो। तो वह बोली, हाँ माँ जी, मुझे देर हो जाती है। तो उसका नियम बन गया, अब तो वह हर रोज पीपल पथवारी की पूजा करती, दूध दही से पीपल पथवारी को सींचती। तब उसकी सास ने कहा, बहू तुम रोज दूध दही बेचकर आती हो, लेकिन पैसे तो लाती नहीं हो। बहू बोली, माता जी मैं आपको महीने के आखिरी में पैसे ला के दूँगी, क्योंकि दही लेने वाले सेठ महीने के अंत में ही पैसे देंगे। तब सासू निश्चिंत हो गई। अब तो कार्तिक मास का आखिरी दिन भी आ गया। तब बहू को बहुत ही चिंता हुई कि अब मैं पैसे कहाँ से ला के दूँगी। तब वह वहीं पीपल और पथवारी के नीचे बैठ गई और सोच विचार में पड़ गई। तभी वहां पर भगवान पीपल प्रकट हुए और बोले, बहू तुम क्यों चिंतित हो? तब वह बोली, भगवान जी मैं तो हर रोज दूध दही आपके यहाँ पर चढ़ा देती हूँ और अब मेरी सासू माँ मुझसे पैसे मांगेगी, तब मैं कहाँ से ला कर दूँ? तब पीपल देवता बोले, तुम यहाँ से जितने भी मेरे पत्ते पड़े हैं और डंडियां पड़ी हैं वह ले जाओ और जाकर गुल्लक में रख देना। तब बहू ने पीपल की जितनी भी पत्तियां और डंडियां वहां पर पड़ी थी समेट ली और जो भी तिनके पत्थर छोटे पड़े हुए थे सब समेट कर घर ले आई और गुल्लक में जाकर रख दी और अपने अपना सो गई। तब सासू ने बहू से पूछा, बहू, क्या बात, तुम लेटी क्यों हुई हो? कि माँ जी, मेरी तबीयत ठीक नहीं है। सासू बोली, बहू, आज सेठ ने पैसे दिए कि हाँ माँ, मैं पैसे ले आई हूँ और मैंने गुल्लक में वह पैसे जला कर रख दिए हैं। तब सासू माँ ने देखा गुल्लक खोलकर तो गुल्लक हीरे मोतियों से जगमगा रहा था, पूरा पैसों से भरा हुआ था। सासू माँ बहुत हैरान हुई और बहू से पूछी, बहू, इतने पैसे कहाँ से आए? तब बहू को बड़ा ही आश्चर्य हुआ यह सब देखकर और उसने पीपल पथवारी की सींचने वाली सभी बात अपनी सासू माँ को कह सुनाई। सासू माँ बहुत खुश हुई और उसने निश्चय किया कि अगले साल मैं भी पीपल पथवारी सींचूँगी। अगला वर्ष आया, कार्तिक का महीना आया। सासू ने बहू से कहा कि बहू, तुम घर में रहो, मैं इस बार दूध और दही बेचने जाऊँगी। दूध दही लेकर सासू माँ निकली, लेकिन रास्ते में दूध दही बेच देती और दूध दही के बर्तन को पानी से धोकर पीपल पथवारी सींचती रहती। इस प्रकार पूरा महीना बीत गया। तब सासू ने बहू से कहा, बहू, तुम मुझसे पैसे मांगो। बहू बोली, माँ जी, ऐसा भी कभी होता है? कोई बहू भी सासू माँ से पैसे मांगती है। लेकिन सासू माँ के बोलने पर उसने सासू माँ से पैसे मांगे। अब तो सासू माँ पीपल पथवारी के नीचे धरना देकर बैठ गई। तब पीपल भगवान आए, बोले, तुम्हें क्या चाहिए? वह बोली, माँ, मेरी बहू मुझसे पैसे मांगती है, मुझे धन दौलत दो। पीपल महाराज बोले, मेरे पास धन दौलत नहीं है, लेकिन मेरे जितने भी पत्ते डंडियाँ पड़ी हुई हैं, यह सब समेट कर ले जाओ और घर रख देना। वह सासू माँ सभी पीपल के पत्ते, डंडियाँ सब कुछ समेट कर ले आई और गुल्लक में जाकर रख दी। अगले दिन उसने गुल्लक खोल कर देखा तो उसमें से कीड़े मकोड़े निकले। अब तो उसके आश्चर्य का ठिकाना ना रहा। तब सासू माँ बहुत ही उदास हुई और बहू से बोली कि तुम्हारे लाए हुए सभी डंडी पत्थर पीपल तो सोने में बदल गए और मेरे लाए हुए कीड़े मकोड़े में बदल गए। तब पीपल भगवान प्रकट होकर बोले, जो जैसे भाव से मुझे सींचता है वैसा ही फल मिलता है। बहू ने बिल्कुल श्रद्धा भाव से सच्चे मन से पीपल पथवारी सींची तो उसको कार्तिक मास का पूरा फल मिला। लेकिन सासू माँ ने लालच की वजह से पीपल पथवारी सींची, इसीलिए उसे कीड़े मकोड़े मिले। इस प्रकार सासू माँ ने पीपल पथवारी से क्षमा मांगी और अगले वर्ष आने पर दोनों सास बहू ने दोबारा से पीपल पथवारी की आराधना की, सींचा, कार्तिक मास का व्रत किया। कार्तिक के भगवान ऐसे ही हैं जो जैसी श्रद्धा से उन्हें पूजते हैं वैसा ही फल मिलता है। तो बोलिए, इस कथा को कहते सुनते सभी की कार्तिक महाराज इच्छाएँ पूरी करें। बोलिए कार्तिक के ठाकुर की जय। पीपल पथवारी की।